पाकिस्तान ने की लड़ाई लेकिन उस्ट्रेलिया ने उनको धूल चटाई कैश्टॉल एक्टिव प्रेजेंस हैश्टाग अगाश्वानी और डिजिटल स्पोर्ट्स रेडियो पार्टनर इस स्पोर्ट्स फ्लैशिज तॉस जीत के फिल्डिंग का फैसला एक स्पिनर था उसको ड्रॉप करना चार फास्बोलर के साथ उतरना और जब फिल्डिंग का फैसला किया तो फिर बोलिंग तो की अच्छी नहीं की catches छोड़ी वो भी धेर सारी Pakistan didn't really help their cause जिस प्रकार से इस मुकाबले को खेले हैं जिस प्रकार से इस मुकाबले को हा रहे हैं they have only themselves to blame क्योंकि एक चीज यह टॉप पे बताना जरूरी कि विश्व कप के इतिहास में हम 12 एडिशन की कर रहे हैं बाद और धेरों मैचेज की कर रहे हैं बाद आज तक पाकिस्तान ने कभी 270 से उपर का टोटल सक्सेस्फुली चेस किया ही नहीं तो फिर भईया टॉस जीत के जब गेदबाजी का फैसला कर रहे हैं तो यह बात जहन में ज़रूर होगी तो फिर उसका मतलब क्या है शुरू में विकेट्स चटकाई है बीच में विकेट्स चटकाई है सवा 200-200 में ऑस्ट्रेलिया को रोकिए लेकिन ऐसा करने के लिए बोलिंग बे अच्छी करने पड़ती है अपने वो काम बिल्कुल नहीं किया एरेट फिंच का शुरू में कैच निकला अस्टेफली ने छोड़ा फिर कप्तान सर फराज ने छोड़ा और फिर तो दूसी तरह से वार्नर खेल रहे थे डेविट एक्स्प्लोजिव वार्नर शतक वीर ये पहले बने है ये चौथा मैच खेल रहा उस्टेलिया तीन जीत चुका है लेकिन पहला शतक आया है इंडिविज्वल शतक और किस बल्ले बास के बल्ले से आया है वो जो बारा तेरा नहीं आची चौदा पंदरा महीने अंतर राश्टरी क्रिगेट से दूर रहा ये जो अपडेटेड अपग्रेड़ वर्जन है डेविड वार्नर का इन्होंने सब को संदेश ते ये वार्णिंग दी है वार्नर ने सिरफ पाकिस्तान को नहीं ये बाकी सभी टीमों को भी कि मुझसे जरा बचके रहना पहले मैं जरा संभल संभल के खेल रहा था अब मैंने पाउं जमाल हैं मैं संभलूंगा भी और टीम को संभाल भी लूंगा उन्होंने शतक जड़ा 82 बनाए एरन फिंच ने बड़ी है साज़दारी दी 146 उसके बाद थोड़े सा लडखणाना जरूर शुरू किया उस्ट्रेलिया ने एक पैटिंग और अपने स्मिथ को तो आगे भेजा लें वो इतना नीचे भेजा उससे पहले आपने भेज दिया शौन मार्श को मैक्सवल को कुछ जयदा ही जलदी भेज दिया और एक समय लगा साड़े तीन सो बे पहुंचेगे पहुंचे मातर तीन सो साथ तक और वस कर्टसी मोहमदा में आमिर के पास क्लास है तुनों ने की अच्छी गेंदबादी 10 ओवर, 30 रन, 5 विकेट जब आपके बाकी सभी गेंदबाद 60-70 रन खा रहे हैं उस के अगर लिहास से देखें उस लेंज से देखें आमिर वस अपसलूटी सेंसेशनल आग्री 10 ओवर में 51 रन दिये पाकिस्तान ने उच्छे विकेट चटकाई लगा शायद खेल में बापिस आएंगे लेकिन इतना आसान था ने पकर जमान को शुरू में आउट किया बैट कमिंज ने फिर एक बनी साजेदारी बाबर आजम एक क्लास है इनके पास लेकिन वो छोटी क्लास रही इस बार बड़ी क्लास देखने को नहीं मिली उनको बाउंसर पे आउट किया और फिर इमाम उलहक आउट हुए फिर मौमाद अफीस फुल टॉस्क आउट हो गए फिर शुय मलिक आउट हो गए शुन्य पर वहाँ एकदम से लगा कि वो दो तशमलव दो तीन तीन गेंदों का खेल था 11 रन कुल बने थे और तीन विकेट आपने गवा दी जब मुकाबला जीते हैं तो लगता है करीबी मुकाबला है लोकिन इतना करीबी हुआ प्याभ़ी हुआ नहीं अस्टेलिया ने इस मुकाबऩे को जीता ला इसम हैं बीच में पैट कमीस बाद में मीचल स्टा जण और जो पांच में इंदबास की समस्या है, मुझे लग रहा है इस टॉइनीस की जग़ा, इनको फटा-फट से वी की सबस्ड़ा पर सबस्क्राइब का सबस्ट है इन सबस्यां है, मुझे जो पर जान वोर्ण को परहुते है कि अठ्यारी सिभ्य पर्ण को सब्स्टाइब बुत्जां इनको बीखार और यह वी केरे हैं कि रिशाप्न को हमने इक प्लालिया है अंप्र की चकारो में एक परोouses के बड़ी झाप कुर्चार हां एक रडुक एक रुट को चाहत है, एक बात्या टीज ओ सकरी हो, बाले यह किए एक हैं से स्टी को काहने हो। तो यू की बात्य हम सकी एक अवाला के एक पलिए करिए उएलीयम. as far as the batting order goes yes KL moves up at the top of the order and there are various options that the team management can utilize going into the next game so obviously Vijay Shankar is going to be an option and then there are a couple of others as well so the thing is that in around 10 or 12 days we will be taking a call on the status of Shikar until that point प्रेश्म्स पेडर के दिस्टेश्ट प्रेश्म्स प्रेश्म्स के प्रेश्म्स करें रहा है जाज तो न्यूजीलेंद का प्रिवीव है और उस पे जनाज स्वेबतर भी है